नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दोस्त, इंजीनियर अभी से एक सिंग और आप देख रहे हैं, सिविल इंजीनेरिंग सपोर्ट दोस्तो बहुत से घरों में आपने देखा होगा कि सोकपिट तो बनवा लेते हैं ठीक है सोकपिट जो होता है सोकता गड़ा वो बनवा लेते हैं लेकिन दोस्तो कुछ ही महीनों या फिर साल के बाद वो सोकपिट दोस्तो ब्लॉक हो जाता है उसमें पानी सोकने का जो छमता है वो नहीं रह जाता है तो चलिए आज मैं आपको एक complete बनाये जा चुके सोकपीट के design को आपके साथ detail में बताता हूं साथी साथ क्या गलती होता है और किस तरह से बचना चाहिए उस पे मैं प्रकास डालने का कोशिस करता हूं इस सोकपीट का साइज 7 feet by 10 feet है आप अपने अनुसार अपने यूज के अनुसार इसको बढ़ा घटा सकते हैं दोस्तो जो सोकपीट के बीच में बनाया हूँ जो tower है उसका साइज 2 feet by 2 feet का रखा गया है दोस्तो अगर बात कर ले कि हमें इस सोकपीट में पानी का intake कहां पे देना है मतलब पानी कहां गिराना है तो उसका सही जवाब है इस tower के अंदर जो बीच में गढ़ा दिख रहा है आपको 2 feet by 2 feet का बनाया हूआ है उसी के अंदर दोस्तो आपको पानी का intake देना है अब बात कर लेते हैं कि अगर इस गढ़े के अंदर में ना दे करके कहीं और पानी का intake दे दिया तो क्या होगा दोस्तो क्या होता है कि हम घर में जो भी पानी यूज करते हैं कुछ धोते हैं वगरा तो हलका सा मिट्टी दोस्तो, हलका सा मिट्टी का जो कन है, वो पानी के साथ बह करके हमारे सोख पीट मा जाएगा, अब क्या होगा दोस्तो, कि वो अगर इस गड्डे में नहीं गिराएगा, इंट पे गिरा देते हैं, तो क्या होगा, इंट को पूरी तरीके से एक दिन गिर रहेगा, दो दिन करेगा, मिट्टी इकठा होती रहेगा दोस्तों और वो काई का रूप ले लेगा, ठीक है? काई लगने के बाद में जोभी पानी गिरेगा आपका, उसको इंटा अलावी ने करेगा, या फिर इंट में जो सोखने के च्छमता होता है वो दोस्तों खतम हो जाएगी और इस तरह से आपका शौकपिट बरबाद हो जाएगा दूसरा गलती लोग करते हैं इंट के चुनाओं में किस तरह का इंट का चुनाओं किया जाए ये बहुत जादा इंपोर्टेंट है दोस्तों अगर माल लिजिए कि फुल लेंद का ब्रिक हम इस्तमाल करते हैं तो उसमें ब्लॉकेज का समस्त्या तो नहीं आएगी लेकिन उसका जो सोखने का च्छमता है दोस्तों उसमें कमी रह जाएगी वही इंट को अगर आप बीट से तोड़ देते हैं तो आपका दो साइड और बर गया तो और इंट में दोस्तों पानी सोखने का जो है जगा खुल गया तो इस तरह से हाफ लेंद का जो ब्रिक है आधा इंटा है उसका ही दोस्तों इस्तमाल करते हैं बहुत से लोग एक और गलती करते हैं कि वह इंट का जो छोटा-छोटा चूरा होता है दोस्तों उसको भी डालना है स्टार्ट कर देते हैं उसको बिल्कुल भी नहीं डालना है चली मैं आपको दिखाता हूँ कि क्यों नहीं डालना है दोस्तो अगर इट का छोटा चुरा अपने सोख पिट में आप डालते हैं देखिए इस तरह का तो ये क्या होता है कि कुछ महीने या साल के बाद गल जाएगा छीक है ये पाौडर को फॉर्म में आ जाएगा गल जाएगा तूट जाएगा इस से क्या होता है दोस्तो और ये जो full length brick है इसको भी इस्तमाल नहीं करना है जिस तरह से मैंने आपको बताया आप समझ गया होंगे और जो इंटा का चूरा है दोस्तों वो गलने के बाद क्या होता है कि आपका जो एक इंट से दूसरे इंट के बीच में जो gap है जो पानी को अलाव कर रहा है कि वो नीचे फैर उसको भर देगा फिल कर देगा इस तरह से आपका पानी नीचे जाही नहीं पाएगा तो अगर इन सब छोटे छोटे जानकारी को दोस्तों ध्यान में रख करके आप अपना सोकपिट डिजाइन करते हैं बनवाते हैं तो आपके लिए दोस्तों बहुत जादा फाइद आओगा दोस्तों अब मुझे ने लगता है कि कोई भी दिक्कत आपको होने वाली है ठीक है और कोई दिक्कत है आपको कोई और जवाल करना है मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और विडियो अगर पसंद आ रहा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब करते चलिए बिलकुल फ्री है धन्यवाद